Cricket lovers, Jos Buttler और eoin Morgan के ऊपर खतरे के बादल मंडराने शुरू हो गए क्योंकि ecb ने इनके ऊपर तहकीकात करनी शुरू कर दिया है। जैसे कि आप जानते हैं कि ओली रॉबिन्सन थे इंग्लैंड के, जो कि बॉलिंग ऑलराउंडर आप उनको बोल सकते हो, तो उनके ऊपर कार्रवाई की गई और उनको सस्पेंड कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि उन्होंने काफ़ी टाइम पहले एक ट्वीट किया था जो कि काफ़ी रेसिज्म था और काफ़ी गलत चीज़ों को बढ़ावा दे रहा था, तो जो कि एक बड़ा रीज़न बना उनके सस्पेंड होने का। परंतु अब बात कर ली जाए इंग्लैंड के जो बाकी प्लेयर हैं लाइक Butler और eoin Morgan, वो नज़र में आ चुके हैं और उनके कुछ ट्वीट्स जो कि उनके फैंस है या फिर उनके कुछ हेटर्स हैं उन्होंने शेयर कर दिया है england cricket board को और वो उनके खिलाफ कार्रवाई करनी शुरू कर सकते हैं और शायद उनको भी इसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है, क्योंकि उन दोनों ने भी, क्योंकि आईपीएल आने से पहले England, Australia, New Zealand, South Africa ये जो टीम है इंडियंस को शायद पसंद नहीं करते ये, और इसी वजह से इंडिया के खिलाफ काफ़ी ट्वीट करते रही हैं। आईपीएल आने के बाद थोड़ी सी ये रिस्पेक्ट बनी इनके मन में, रिस्पेक्ट क्या, बस थोड़े से शांत हो गए एक तरीके से। आप ऑस्ट्रेलिया या फिर इंग्लैंड जाते हो, रेसिज्म तो अब भी होता है प्लेयर्सों के साथ। और बात कर ली जाए किसकी, ओली पोप की, उन्होंने तो अपना ट्वीट जिसे बोलते हैं लॉकी कर ले ताकि उनके ऊपर कोई कार्रवाई ना हो, परंतु Butler और Morgan को काफ़ी चिंताजनक रहने की ज़रूरत है। इसलिए अपनी लाइफ में आप कुछ ऐसा काम ना करें जिसके लिए आपको फ्यूचर में पछताना पड़े, जिसके लिए अब Morgan और Butler के पसीने छूटने शुरू हो चुके हैं। आप बताइए आपकी इस मामले में क्या राय है कि आप Butler और Morgan के साथ हैं या फिर england cricket board के साथ हैं। आप अगर Butler या Morgan के साथ हैं फिर आप कुछ कहेंगे आपको कि आप रेसिज्म को सपोर्ट कर रहे हैं, परंतु यहाँ बात है कि आप किस टाइम वो पोस्ट कर रहे थे और अब प्रेजेंट में क्या है, क्योंकि उस टाइम पे वो इतने मैच्योर नहीं होते, मैं उनको डिफेंड नहीं कर रहा हूँ, परंतु बात यह है कि कहीं ना कहीं इन्होंने गलत किया था। अगर गलत कुछ किया होगा तो इनके खिलाफ कार्रवाई england cricket board करेगा, क्योंकि england cricket board काफ़ी सख्त हो चुका है अपने प्लेयरों को लेके, क्योंकि उसकी जो बहुत रेपुटेशन है वर्ल्ड में और अपने आप को हाईलाइट भी दिखाना चाहते हैं। ये एक बड़ा रीज़न हो सकता है किस चीज़ का कि england cricket board आपके आने वाले समय में जो बाकी के जो प्लेयर्स हैं लाइक बेन स्टोक्स हो गए और भी जो काफ़ी प्लेयर हैं उनके ऊपर कड़ी कार्रवाई होने का आशंका है। तो आप बताएं आपको ये video कैसी लगी। अगर आपको अच्छी लगी तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आपको मेरे से बात करनी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है मेरे Instagram का, तो वहां आप क्लिक करके मेरे से बात कर सकते हैं, मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट video में एक और क्रिकेट रिलेटेड कंटेंट के साथ।